नमस्कार दोस्तों, green Lovers channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये जो capsicum दिख रहा है जिसे मैंने हार्वेस्ट कर रहा हूँ, ये मैंने खुद ही ग्रो किया हूँ घर में। तो आज इस वीडियो में कैसे इसको ग्रो किया हूँ और क्या-क्या केयर किया हूँ वही बताने वाला हूँ, तो देखते रहिए ये वीडियो। ये जो दो सीडलिंग्स है capsicum का, ये मैंने नर्सरी से ख़रीदा हूँ और आज इस दोनों को पॉटिंग करूँगा पहले छोटा-छोटा grow bag में। तो ये जो सॉइल मिक्सचर मैंने लिया हूँ, इसमें मैंने 50% गार्डन सॉइल और 50% वर्मी कंपोस्ट मिलाया हूँ और ये थोड़ा सा मैंने सुपर फॉस्फेट में डालूँगा, बिल्कुल कम, क्योंकि ये छोटा प्लांट है। और उसके साथ मिलाऊंगा साफ फंगिसाइड। ये फंगिसाइड आपको फंगल अटैक से बचाएगा आपका प्लांट को, तो इसको मिलाना ज़रूरी है। अब ये मिट्टी को अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अभी इस grow bag में, छोटा जो grow bag है इसमें मैंने, आ, उसको पॉटिंग करूंगा और एक छोटा सा प्लास्टिक पॉट में भी ग्रो करूंगा। तो दोनों में मिट्टी भर लेता हूं। ये दोनों में मैंने मिट्टी भर लिया हूं और अभी, आ, इसमें मैंने पॉटिंग करूंगा। इस तरह से हाथ से गड्ढा करके इस तरह से अब थोड़ा सा दबा देंगे तो ये अच्छे से लग जाएगा। इसको भी ऐसा दबाकर थोड़ा दबा देना है। अब ये दोनों पॉटिंग हो चुका है। अभी वाटरिंग करना है, अच्छी तरह से उसको वाटरिंग कीजिए और फिर इसको पूरा सनलाइट में रखिए। ऐसा जगह में रखना है जहाँ पे 5-6 घंटा सनलाइट रहे, क्योंकि ये सनलाइट बिना ऐसा जगह जहाँ पे छाप है वहाँ पे ग्रो अच्छा नहीं होगा। तो देखिए पॉटिंग का 15 दिन बाद ये किस तरह से ग्रो किया, बहुत अच्छा ग्रो किया, बहुत नया नया पत्ता आया और इसमें छोटा छोटा फ्लावर भी आपको दिखाई दे रहा होगा, छोटा छोटा फ्लावर भी ग्रो हो गया है। तो इस तरह से आपका ये बहुत जल्दी बढ़ता है। तो देखिए कितना अच्छा ये बड़ा है, इसका ग्रोथ बहुत अच्छा हुआ है। अभी और 15 दिन बाद ये देखिए जो फ्लावर आया था उसमें से आपका छोटा छोटा आपका capsicum नज़र भी आ रहा होगा। तो इस तरह से आप इसको केयर करते रहेंगे, पूरा सनलाइट में रहेंगे रखेंगे। और इसको हाँ, नीम ऑयल 15 दिन में एक बार आप स्प्रे कीजिए शाम को टाइम। इसको नीम ऑयल स्प्रे ना करने से इसमें कीड़ा लग जाता है। अभी देखिए दोस्तों, ये जो आ, आ, अभी मैंने इसको ट्रांसप्लांट करूंगा इस छोटा सा grow bag से, क्योंकि ये छोटा ग्रो, grow bag में ये बड़ा नहीं होगा, capsicum बड़ा नहीं होगा। तो इसमें से निकल कर मैं दूसरा पॉट में डालूंगा। मैं grow bag में ही डाल रहा हूँ, 10 इंच वाला। और इस प्लांट को निकालते वक्त थोड़ा सा सावधानी से निकालिए ताकि इसको रूट डैमेज ना हो।
देखिए इसमें कितना अच्छा रूट्स आया है। अब मैं इसमें से भी निकाल लूँगा इस तरह से थोड़ा सा साइड में दबाने से और फिर उल्टा करने से निकल जाता है आसानी से। देखिए इसमें भी कितना अच्छा रूट आया है। तो अभी जो 10 इंच वाला जो grow bag है उसमें मैंने डाल देता हूँ। पहले थोड़ा मिट्टी भर लेता हूँ। अभी एक एक करके मैं दोनों को पॉटिंग कर लूँगा। अब इसके चारों तरफ साइड में एक मैंने लगा लिया और दोनों साइड में इसका मिट्टी डाल के भर देना है। इस बार भी मिट्टी उसी तरह से लिया हूँ, वर्मी कंपोस्ट और गार्डन सॉइल मिलाकर ये दोनों मैंने पॉटिंग कर लिया हूँ। और अभी इसको वाटरिंग कर देना है। वाटरिंग फर्स्ट टाइम बहुत अच्छा करना है और फिर इसको धूप में ही रखना है, जहाँ पे पूरा दिन धूप रहे। तो इस तरह से आप इसको बड़ा करेंगे। आप देखिए और 15 दिन बाद ये जो है आपका छोटा-छोटा फ्लावर जो है थोड़ा थोड़ा बड़ा हो चुका है, इसका ग्रोथ अच्छा हो रहा है। अब देखिए और 20 दिन बाद ये देखिए कितना अच्छा इसका बड़ा बड़ा हो गया है। ये जो आपका capsicum है बिल्कुल बहुत ही अच्छा देखने में लग रहा है। एक एक, एक में तो तीन तीन करके आ चुका है। ये देखिए आपका बड़ा हो गया है और साइड में छोटा छोटा फ्लावर्स भी है। तो ये देखिए कितना बड़ा हो गया है ये capsicum. अभी इसको मैं निकाल भी सकता हूँ, लेकिन थोड़ा और बड़ा करने के लिए इसको और कुछ दिन रखूँगा। और अभी इसको मैंने हार्वेस्ट करूँगा। अच्छी तरह से इसको ग्रोथ भी हुआ है। एक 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 करके ये छोटा है लेकिन कुछ बड़ा भी हुआ है। जो बड़ा हुआ है उसको मैंने निकाल लेता हूँ। इस तरह से आप भी आपके घर में ये ग्रो कर सकते हैं। ये capsicum बहुत इजी आसानी से आप ग्रो कर सकते हैं। ये ग्रो करना बहुत बड़ा मुश्किल काम नहीं है, थोड़ा सा केयर लेना है। तो मैंने हार्वेस्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा? इस वीडियो को अगर अच्छा लगता है तो एक लाइक, शेयर और comment कीजिए और दोस्तों को शेयर कीजिए और मेरा channel को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाला दिन में इस तरह का और वीडियो आपको दिखा सकूं। इस वीडियो अंत तक देख-, देखने के लिए आपका बहुत सारा धन्यवाद।